Good morning everyone, welcome to exam orbit classes. आज है पाँच जुलाई और आज के इस सेशन में पाँच जुलाई से बनने वाले सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले नज़र डालते हैं आज की महत्वपूर्ण सुर्खियों पर। उपराष्ट्रपति चुनाव 6 अगस्त को होगा मतदान, चुनाव आयोग ने की घोषणा। कर्नाटक की सिनी शेट्टी ने जीता मिस इंडिया 2022 का खिताब। एनटीपीसी ने तेलंगाना में भारत की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना की की शुरुआत। हिमाचल प्रदेश की सरकारी बसों में महिलाओं को आधे दाम पर मिलेगा टिकट, मुख्यमंत्री ने किया ऐलान। एससीएल टेक्नोलॉजीज को मिला Microsoft partner of the year awards 2022। Railway सुरक्षा बल द्वारा चलाया गया ऑपरेशन नारकोश। नाटो मैड्रिड शिखर सम्मेलन 2022 का हुआ समापन। पाक के साथ रणनीतिक साझेदारी और कश्मीर वार्ता के शिल्पकार सतिंदर लामा का हुआ निधन। प्रतिवर्ष जुलाई के पहले शनिवार को मनाया गया अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस। डीआरडीओ के अत्याधुनिक मानव रहित विमान का सफल परीक्षण, कर्नाटक के चित्रदुर्ग टेस्टिंग रेंज में भरी उड़ान। अब डिस्कस कर लेते हैं फ्रेंड्स कल की क्लास का क्विक रिवीजन। कल हम लोगों ने क्या-क्या पढ़ा था। फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स यानी कि एफ ए टी एफ के नए अध्यक्ष बन गए हैं भारतीय मूल के सिंगापुर के रहने वाले टी राजा कुमार। ऑस्ट्रेलियाई सेना और भारतीय सेना के बीच नौवीं आर्मी टू आर्मी स्टाफ वार्ता आयोजित की गई थी देहरादून में। आगे डिस्कस करेंगे भारत की आज़ादी के 75 साल पूरे होने के प्रतीक के रूप में नेपाल को 75 एम्बुलेंस और 17 स्कूल बसें भारत के द्वारा भेंट की गई। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने गुजरात के गांधीनगर में डिजिटल इंडिया सप्ताह 2022 का हाल ही में उद्घाटन किया है। भारतीय ओलंपिक संघ की आधिकारिक भागीदार बन गई है अदानी स्पोर्ट्स लाइन। संयुक्त राष्ट्र ने हैबिटेट वर्ल्ड सिटीज रिपोर्ट 2022 शीर्षक से अपनी एक रिपोर्ट हाल ही में प्रकाशित की है। किस बीमा कंपनी ने एक नया स्वास्थ्य बीमा उत्पाद यानी कि ग्लोबल हेल्थ केयर लॉन्च किया है? ग्लोबल हेल्थ केयर लॉन्च किया गया है बजाज आलियंस जनरल इंश्योरेंस के द्वारा। अंतर्राष्ट्रीय प्लास्टिक बैग मुक्त दिवस मनाया जाता है 3 जुलाई को। किसने उद्यमी भारत कार्यक्रम में रैंप योजना का शुभारंभ किया है? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने।
सर्बिया के नोवाक जोकोविच सभी चार ग्रैंड स्लैम में कितने मैच जीतने वाले इतिहास के पहले खिलाड़ी बन गए हैं? तो कुल 80 मैच जीतने वाले ये इतिहास के पहले खिलाड़ी बन गए हैं। और फ्रेंड्स याद रखेंगे जो नोवाक जो जोकोविच हैं ये कहाँ के हैं? तो सर्बिया के हैं, जो कि अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है। तो फ्रेंड्स ये था कल का करंट अफेयर। अगर डिटेल से जानना है तो कल की क्लास जरूर देख लीजिएगा। चलिए डिस्कस करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। हाल ही में उपराष्ट्रपति चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा किसने की है? तो फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति के चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा कर दी गई है इलेक्शन कमीशन के द्वारा, यानी कि निर्वाचन आयोग के द्वारा। उपराष्ट्रपति चुनाव के लिए 6 अगस्त को वोट डाले जाएंगे और मतगणना भी उसी दिन होगी। साथ ही मैं आपको बता दें कि 6 अगस्त को ही उपराष्ट्रपति चुनाव के नतीजे आ जाएंगे। जैसा कि आप सभी को ज्ञात है कि वर्तमान में भारत के उपराष्ट्रपति कौन हैं? एम वेंकैया नायडू जी है, जिनका कार्यकाल कब खत्म हो रहा है? तो फ्रेंड्स इनका कार्यकाल समाप्त हो रहा है 10 अगस्त को। आगे डिस्कस करेंगे कि कैसे होता है उपराष्ट्रपति का इलेक्शन। उपराष्ट्रपति का चुनाव संसद के दोनों सदनों यानी कि लोकसभा और राज्यसभा के सदस्यों से मिलकर बनने वाले निर्वाचक मंडल यानी कि इलेक्ट्रल कॉलेज के जरिए अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति से होता है। फ्रेंड्स याद रखिएगा, ये बार-बार एग्जाम में पूछा जाता है कि उपराष्ट्रपति का जो इलेक्शन है वो कैसे होता है, तो अनुपातिक प्रतिनिधित्व पद्धति के द्वारा होता है। दोनों सदनों के सदस्य इसमें हिस्सा लेते हैं और भारत के संविधान के अनुच्छेद छियासठ के अनुसार उपराष्ट्रपति का चुनाव निर्वाचन मंडल के सदस्यों द्वारा किया जाता है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि उपराष्ट्रपति का जो इलेक्शन होता है ना, वो भारत के संविधान में किस आर्टिकल से रिलेटेड है, तो फ्रेंड्स याद रखेंगे आर्टिकल 66 है। आगे डिस्कस करेंगे उपराष्ट्रपति भारत का दूसरा सर्वोच्च संवैधानिक कार्यालय होता है। फ्रेंड्स याद रखेंगे दूसरा संवैधानिक कार्यालय होता है, जबकि पहला कौन होता है? तो प्रेसिडेंट यानी कि राष्ट्रपति। वह पाँच वर्ष के कार्यकाल के लिए कार्य करता है, लेकिन वह कार्यकाल की समाप्ति के बावजूद तब तक पद पर बना रह सकता है जब तक कि उत्तराधिकारी द्वारा पद ग्रहण नहीं कर लिया गया। जैसे कि अभी वर्तमान में कौन है? एम वेंकैया नायडू जी हैं, और जब तक नए उपराष्ट्रपति नहीं बन जाते तब तक वो अपने पद पर बने रहेंगे। हालांकि उनका जो कार्यकाल है वो 10 अगस्त को खत्म हो रहा है 5 साल का, लेकिन जब तक इलेक्शन नहीं हो जाएंगे, जब तक जो उपराष्ट्रपति है वो नहीं पद ग्रहण कर लेगा, तब तक जो पहले उपराष्ट्रपति होते हैं वो पद पर बने रहते हैं। अगर आप पीएससी की तैयारी कर रहे हैं तो ये पॉइंट याद रखिएगा, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन बन जाता है। चलिए आगे डिस्कस करेंगे उपराष्ट्रपति से ही रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में जान लेते हैं।
राज्यसभा की बैठकों का सभापतित्व कौन करता है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे उपराष्ट्रपति करता है। उपराष्ट्रपति को पद की गोपनीयता की शपथ कौन दिलाता है? तो फ्रेंड जो उपराष्ट्रपति होता है ना, उसे शपथ दिलाई जाती है प्रेसिडेंट के द्वारा। किसके द्वारा दिलाई जाती है फ्रेंड्स? प्रेसिडेंट के द्वारा दिलाई जाती है। भारत के संविधान में उपराष्ट्रपति से संबंधित प्रावधान किस देश के संविधान से ग्रहण किए गए हैं? मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखेंगे, अमेरिका के संविधान से लिए गए हैं। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? डॉक्टर एस राधाकृष्णन थे। याद रखिएगा कौन थे प्रथम, और ये दो बार रहे थे भारत के उपराष्ट्रपति, ठीक है। प्रथम उपराष्ट्रपति भी यही थे और दो बार भी भारत के उपराष्ट्रपति यही रहे थे, डॉक्टर एस राधाकृष्णन। आगे डिस्कस करेंगे, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद कहता है कि भारत का एक उपराष्ट्रपति होगा? स्टार लगा लीजिएगा, बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन है ये। तो ये कहा गया है आर्टिकल 63 में, जबकि इलेक्शन से रिलेटेड कौन सा है? तो आर्टिकल 66 है। और जबकि संविधान में एक उपराष्ट्रपति होगा भारत का, ये किस में कहा गया है? तो 63 में कहा गया है। तो दोनों ही आर्टिकल आप सभी याद रखेंगे। उपराष्ट्रपति पद के लिए कम से कम कितनी आयु होना आवश्यक है? तो 35 वर्ष है। उपराष्ट्रपति के चुनाव संबंधी विवाद को कौन देखता है फ्रेंड्स? अगर उपराष्ट्रपति का इलेक्शन हो रहा है और उसे इलेक्शन से रिलेटेड कोई भी विवाद या कोई भी इशू है तो उसे देखता है सुप्रीम कोर्ट। उपराष्ट्रपति अपने मत का प्रयोग कब करता है? तो उपराष्ट्रपति द्वारा अपने मत का उपयोग किया जाता है मतों के बराबर रहने की स्थिति में। तो फ्रेंड्स उपराष्ट्रपति से रिलेटेड इतनी जानकारी आप सभी को याद रखनी है क्योंकि आगामी परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से ये बहुत महत्वपूर्ण है। फ्रेंड्स अगर आप लोग पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें, जिससे आप लोगों को क्लास का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाएगा। अगर आप लोगों को क्लास अच्छी लग रही है तो क्लास को लाइक ज़रूर कर दीजिए और शेयर ज़रूर कीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चर्चा में रहा ऑपरेशन नार्कोस किससे संबंधित है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे कि ऑपरेशन नार्कोस चलाया गया है आरपीएफ के द्वारा, यानी कि रेलवे सुरक्षा बल ने ऑपरेशन नार्कोस चलाया है। आइए डिस्कस कर लेते हैं कि ये चर्चा में क्यों बना हुआ है। रेलवे सुरक्षा बल ने हाल ही में ऑपरेशन नार्कोस के तहत 7.40 करोड़ रुपए से अधिक मूल्य के नशीले पदार्थ बरामद किए हैं। तो सबसे पहला पॉइंट याद रखेंगे कि ऑपरेशन नार्कोस किससे संबंधित है, तो आरपीएफ से संबंधित है। ऑपरेशन नार्कोस क्यों चलाया गया है, तो नशीले पदार्थ जो होते हैं ना उनको रोकने के लिए और उनको जैसे उनकी तस्करी जो की जाती है उसे पकड़ने के लिए, ठीक है।
तो इसके लिए चलाया गया है ऑपरेशन नार्कोस आरपीएफ के द्वारा। आगे डिस्कस कर लेते हैं आरपीएफ की अन्य पहलें जो कि हाल ही में न्यूज़ में बनी रही थी, जैसे कि ऑपरेशन आहट, आप सभी को ज्ञात होगा, इसके बारे में डिस्कस भी किया था। तो ऑपरेशन आहट किससे संबंधित है? पीड़ितों और विशेष रूप से महिलाओं और बच्चों को तस्करों के चंगुल से बचाने के लिए आरपीएफ के द्वारा इसे हाल ही में चलाया गया था। मेरी सहेली पहल ये भी आरपीएफ ने चलाई थी और यह पहल महिला यात्रियों की सुरक्षा पर केंद्रित है और इसे सितंबर 2020 में दक्षिण पूर्व रेलवे में एक पायलट परियोजना के रूप में लॉन्च किया गया था। ऑपरेशन यात्री सुरक्षा भी आरपीएफ ने चलाई थी। ऑपरेशन नन्हे फरिश्ते जो कि बच्चों से रिलेटेड है। ऑपरेशन सतर्क, ऑपरेशन उपलब्ध, याद होगा आप सभी को कि यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए जो आरपीएफ है उसने ऑपरेशन उपलब्ध चलाया था। रेल यात्रियों के खोए हुए सॉरी यहाँ पर ये ऑपरेशन उपलब्ध आपका अलग हो जाएगा और रेल यात्रियों के खोए हुए सामान को ट्रैक करने के लिए भारतीय रेलवे ने ऑपरेशन अमानत चलाया था। याद रखेंगे क्योंकि आपसे एग्जाम में पूछ लिया जाएगा। ठीक है, तो इतनी जानकारी आप सभी को याद रखनी है। आगे डिस्कस कर लेते हैं भारतीय रेलवे के बारे में। तो भारतीय रेलवे की स्थापना 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन में हुई थी। भारतीय रेलवे मुख्यालय नई दिल्ली में है और वर्तमान में रेल मंत्री कौन है फ्रेंड्स? तो अश्विनी वैष्णव है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, भारत और किस देश के बीच बैक चैनल वार्ता का नेतृत्व करने वाले पूर्व राजनयिक सतिंदर लामा का इक्यासी साल की उम्र में निधन हो गया है? तो फ्रेंड्स ये भारत और पाकिस्तान के बीच, इन्हें आप पिक में देख सकते हैं। आगामी परीक्षा में आपसे ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इम्पोर्टेंट है। आगे डिस्कस कर लेते हैं। साथ ही आपको बता दें कि साल 2005 से 2014 तक भारत और पाकिस्तान के बीच इन्होंने महत्वपूर्ण बैक चैनल राजनयिक वार्ता का नेतृत्व किया था। आगे डिस्कस कर लेते हैं पाकिस्तान के बारे में। पाकिस्तान की राजधानी इस्लामाबाद है, मुद्रा पाकिस्तानी रुपया है और हाल ही में जो प्रधानमंत्री बने हैं वो बने हैं शहबाज शरीफ, जबकि राष्ट्रपति कौन है? आरिफ अल्वी हैं। आइए मैप में देखते हैं पाकिस्तान की लोकेशन। तो फ्रेंड्स आप सभी देख पा रहे होंगे ये ग्रीन कलर से जो आपको दिखाई दे रहा है ये है पाकिस्तान। पाकिस्तान की सीमा जो है, भारत के जो कितने राज्य और केंद्र शासित प्रदेश ऐसे हैं जो कि पाकिस्तान के साथ सीमा बनाते हैं। तो आप देख पा रहे होंगे गुजरात की सीमा पाकिस्तान से लगती है, राजस्थान की सीमा लगती है, पंजाब की सीमा लगती है और केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर और लद्दाख की सीमा पाकिस्तान से लगती है। अगर आपसे पूछ लिया जाए कि ग्वादर बंदरगाह ग्वादर बंदरगाह अक्सर सुर्खियों में रहता है, ये कहाँ पर है? पाकिस्तान में। जबकि चाबहार बंदरगाह कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे वो ईरान में है। साइड में आपको ईरान दिखाई दे रहा होगा, यहाँ पर है चाबहार बंदरगाह और पाकिस्तान में है ग्वादर बंदरगाह। अच्छा, पाकिस्तान से जो भारत की सीमा लगती है ना, इसे किस नाम से जानते हैं? तो इसे रेड क्लिफ के लाइन के नाम से जाना जाता है। जबकि चाइना के साथ जो लगती है उसे मेक मोहन लाइन के नाम से जाना जाता है। और जो ऊपर आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे थोड़ी सी लगती है, किसके साथ लगती है? अफगानिस्तान के साथ लगती है, तो इसे डूरंड लाइन के नाम से जाना जाता है। सबसे ज़्यादा जो भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगती है ना फ्रेंड्स, वो लगती है बांग्लादेश के साथ। यहाँ पर आप देख सकते हैं बांग्लादेश के साथ लगती है। और भारत का ऐसा कौन सा राज्य है जो तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे यहाँ पर आपको दिख रहा होगा तिरु त्रिपुरा। त्रिपुरा एक ऐसा राज्य है जो तीनों ओर से बांग्लादेश से घिरा हुआ है। ठीक है, इतनी जानकारी आप सभी को याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, किस भारतीय राज्य ने नारी को नमन नाम से एक नई योजना शुरू की है? तो नारी को नमन नाम से एक नई योजना की जो शुरुआत की गई है ना फ्रेंड्स, वो की गई है हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा। आइए डिस्कस कर लेते हैं कि ये योजना किससे रिलेटेड है। तो इसका उद्देश्य राज्य के भीतर यात्रा करने के लिए महिलाओं को बस किराए में 50% की छूट देना है। राज्य सरकार ने राइड विथ प्राइड सरकारी टैक्सी सेवा में महिला ड्राइवरों को 25 नए पदों को मंजूरी देने की भी घोषणा की है। वर्तमान में हिमाचल प्रदेश के जो मुख्यमंत्री हैं वो जयराम ठाकुर हैं। साथ ही फ्रेंड्स आपको बता दूं कि नई दिल्ली में जो बसें हैं ना, उनमें है ना महिलाओं का किराया नहीं लगता है, 100% फ्री है। ठीक है, और ये जो हिमाचल प्रदेश सरकार द्वारा किया गया है, ये 50% की छूट दी गई है महिलाओं को। ठीक है, आगे डिस्कस करेंगे, एनटीपीसी ने किस राज्य में देश की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का काम पूरा कर लिया है? तो फ्रेंड देश की सबसे बड़ी तैरती सौर ऊर्जा परियोजना का जो काम पूरा किया गया है ना, वो किया गया है तेलंगाना में। आइए डिस्कस कर लेते हैं इस परियोजना के बारे में। तो तेलंगाना के रामागुंडम की इस परियोजना से 100 मेगावाट बिजली मिलेगी। इससे पहले एनटीपीसी ने, आप सभी को याद होगा, हम लोगों ने डिस्कस भी किया था कि केरल के कायमकुलम में 92 मेगावाट और आंध्र प्रदेश के सिमाद्री में 25 मेगावाट की तैरती सौर ऊर्जा परियोजना से विद्युत उत्पादन शुरू किया था। एनटीपीसी लिमिटेड की जो स्थापना की गई थी वो 7 नवंबर 1975 में हुई थी और इसका जो हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है वो नई दिल्ली में है।
आगे डिस्कस कर लेते हैं अन्य जानकारी। विश्व का सबसे बड़ा तैरता हुआ सोलर एनर्जी प्लांट कहाँ बन रहा है? तो फ्रेंड्स इसे बनाया जा रहा है खंडवा में। खंडवा यानी कि नर्मदा नदी, खंडवा जो है ना फ्रेंड्स ये नर्मदा नदी के किनारे है। अब खंडवा कहाँ पर है तो ये याद रखेंगे ये मध्य प्रदेश में है, ठीक है। रीवा का सोलर प्लांट कितने मेगावाट का है? तो ये 750 मेगावाट का Rewa ultra mega solar power project दुनिया के सबसे बड़े एकल साइट सौर ऊर्जा संयंत्रों में से एक है। और ये कहाँ पर बन रहा है? तो फ्रेंड्स ये बन रहा है रीवा मध्य प्रदेश में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, डीआरडीओ ने भारत के पहले बिना पायलट के उड़ने वाले लड़ाकू विमान का सफल परीक्षण कहाँ से किया है? तो सबसे पहले याद रखेंगे कि ये देश का पहला बिना पायलट का उड़ने वाला लड़ाकू विमान है, जिसे आप सभी पिक में देख सकते हैं। ये कुछ इस प्रकार का है और इसका जो सफल परीक्षण किया गया है ना फ्रेंड्स, वो किया गया है कर्नाटक के चित्रदुर्ग से। कहाँ से किया गया है? कर्नाटक के चित्रदुर्ग से किया गया है। आइए जान लेते हैं इसके बारे में। यह विमान का परीक्षण कर्नाटक के चित्रदुर्ग से किया गया है, याद रखेंगे। और ये नए मानव रहित हवाई वाहन है और इसका सफल परीक्षण कर लिया गया है डीआरडीओ के द्वारा। आगे डिस्कस करेंगे, यह एक मानव रहित लड़ाकू हवाई वाहन या एक लड़ाकू ड्रोन है जो एक फ्लाइंग विंग प्रकार का है। डीआरडीओ ने सशस्त्र बलों की आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए विभिन्न वर्गों के मानव रहित हवाई वाहन विकसित करने की प्रक्रिया में लगा हुआ है। कौन? डीआरडीओ। उन्हीं में से ये एक है, ठीक है। अब अन्य ऑप्शंस के बारे में भी थोड़ा, थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि अक्सर एग्जाम में पूछ लिया जाता है कि चांदीपुर प्रक्षेपण केंद्र कहाँ पर है फ्रेंड्स, या व्हीलर द्वीप कहाँ पर है, या अब्दुल कलाम द्वीप कहाँ पर है, तो याद रखेंगे ये उड़ीसा राज्य में है। पोखरण कहाँ पर है फ्रेंड्स, तो जो अक्सर एग्जाम में न्यूज़ में बना रहता है, तो पोखरण जो है वो राजस्थान राज्य में है। श्री हरिकोटा सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र ये कहाँ पर है फ्रेंड्स, तो याद रखेंगे आंध्र प्रदेश में है, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं, अगला क्वेश्चन देखेंगे, निम्न में से किसने मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 का खिताब अपने नाम कर लिया है? तो मिस इंडिया वर्ल्ड 2022 बन गई हैं कर्नाटक की रहने वाली सिनी सेट्टी, जिन्हें आप सभी पिक में देख सकते हैं। और इन्हें जो ताज पहनाया गया है ना, ये किसने पहनाया है? तो मानसा वाराणसी ने इन्हें ताज पहनाया है। साथ ही आपको बता दें कि राजस्थान की रुबल शेखावत ये रही हैं फर्स्ट रनअप, और जबकि उत्तर प्रदेश की सिनाता चौहान रही हैं सेकंड रनर अप। आगे डिस्कस कर लेते हैं कि इसका जो आयोजन किया गया था ना फ्रेंड्स, वो कहाँ पर किया गया था? तो इसका आयोजन हुआ था मुंबई के जियो वर्ल्ड कन्वेंशन सेंटर में। आगे डिस्कस करेंगे अन्य महत्वपूर्ण पॉइंट। मिस इंडिया मिस इंडिया वर्ल्ड वाइड 2022 ये हाल ही में कौन बनी है? यूके की खुशी पटेल बनी है। मिस वर्ल्ड 2021 का खिताब किसने जीता था? तो आप सभी को ज्ञात होगा, पोलैंड की कैरोलिना बिलावक्सा ने जीता था। सत्तरवीं मिस यूनिवर्स 2021 किसने जीती थी? तो ये जीती थी हरनाज सिंधु ने। ठीक है, तो इतनी जानकारी आप सभी को याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, Microsoft partner of the year awards 2022 से किसे सम्मानित किया गया है? तो फ्रेंड जो Microsoft partner of the year awards है ना, ये दिया गया है एस सी एल को। आगे डिस्कस कर लेते हैं एस सी एल के बारे में। हिंदुस्तान कंप्यूटर लिमिटेड एक प्रमुख इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजीज कंपनी है और इसका मुख्यालय कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे इसका मुख्यालय है नोएडा में। नोएडा से आप सभी को कुछ याद आया? नोएडा एयरपोर्ट, जिसका नाम क्या कर दिया गया है फ्रेंड्स? तो जेवर एयरपोर्ट कर दिया गया है। जेवर एयरपोर्ट का जो काम सौंपा गया है वो किसे सौंपा गया है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे टाटा प्रोजेक्ट को इसका काम सौंपा गया है बनाने का। ठीक है, कहाँ पर है? तो याद रखेंगे नोएडा उत्तर प्रदेश में है, जिसका उद्घाटन किसने किया था? प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने। एस सी एल टेक्नोलॉजीज़ की जो स्थापना की गई थी वो 12 नवंबर उन्नीस सौ इक्यानवे में की गई थी और इसके जो वर्तमान में सी ई ओ हैं वो सी विजय कुमार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस देश के मैड्रिड में आयोजित नाटो मैड्रिड शिखर सम्मेलन 2022 हाल ही में समापन इसका हो गया है? तो फ्रेंड्स नाटो शिखर, नाटो मैड्रिड शिखर सम्मेलन है ना, इसका समापन हो गया है और ये कहाँ पर हुआ है? स्पेन में। मैड्रिड कहाँ पर है फ्रेंड्स? तो याद रखेंगे स्पेन में है। अच्छा, अगर मैं आपसे पूछूं कि वर्तमान में, सॉरी, नाटो का जो आपको ज्ञात होगा कि फिनलैंड और स्वीडन को नाटो में शामिल होने की हाल ही में सहमति किसने दे दी है? तो याद रखेंगे तुर्की के द्वारा की गई है। तुर्की किसका नया नाम है? तो टर्की का नया नाम है। आगामी परीक्षा के लिए बहुत महत्वपूर्ण है, याद रखिएगा। अच्छा, नाटो का तीसवा सदस्य देश यानी कि नया सदस्य देश कौन सा है? तो मैसेडोनिया है। ठीक है, चलिए आगे देखते हैं। फ्रेंड्स ये बत्तीसवां संस्करण था जो कि मैड्रिड में आयोजित किया गया था और पहला शिखर सम्मेलन कहाँ पर हुआ था? तो पेरिस फ्रांस में हुआ था। अच्छा, इस सम्मेलन की जो अध्यक्षता की गई थी ना वो नाटो के महासचिव जो कि वर्तमान में कौन है, जेंस स्टोल्टेनबर्ग हैं, इन्हीं के द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई थी और ये तीन दिवसीय शिखर सम्मेलन था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड जो अंतर्राष्ट्रीय सहकारिता दिवस है ना, ये जुलाई के पहले शनिवार को मनाया जाता है और इस बार ये मनाया गया था दो जुलाई को। कब मनाया गया था फ्रेंड्स? दो जुलाई को मनाया गया था। आइए डिस्कस कर लेते हैं इसके बारे में।
इस वर्ष यह 2 जुलाई को मनाया गया, ये याद रखेंगे। इसका उद्देश्य क्या था? तो संयुक्त राष्ट्र द्वारा अंतर्राष्ट्रीय सहकारी आंदोलन के समान लक्ष्यों और उद्देश्यों को साझा करने के तरीके पर प्रकाश डालते हुए सहकारी समितियों के बारे में जागरूकता फैलाना था। अब डिस्कस कर लेते हैं टॉप टेन स्टैटिक जी के क्वेश्चन। क्यूरी किसकी इकाई है? तो ये किसका नाम है? क्यूरी। क्यूरी है रेडियो एक्टिव धर्मिता का। धरती पर स्थित सागरों और या महासागरों के जल स्तर का सामान्य स्तर से ऊपर उठना क्या कहलाता है? ज्वार कहलाता है। पृथ्वी के किस गति के कारण दैनिक ज्वार भाटा के समय में अंतर होता है? दैनिक गति के कारण। विश्व में सबसे ज़्यादा, सबसे ऊंचा जो ज्वार आता है ना फ्रेंड्स, वो कहाँ पर आता है? फंडी की खाड़ी में। अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह का कानपुर में नेतृत्व किसने किया था? नाना साहब ने किया था। इनका मूल नाम क्या था फ्रेंड्स? तो धोंडू पंत था। भारत में जीएसटी लागू करने का सुझाव किसने दिया था? विजय केलकर समिति ने। सबसे पहले जो जीएसटी लागू किया गया था वो कहाँ किया गया था? फ्रांस में किया गया था, उन्नीस सौ बावन में किया गया था, ठीक है। जीएसटी दिवस मनाया जाता है एक जुलाई को। हाल ही में जो जीएसटी की बैठक हुई है ना सैंतालीसवीं, वो कहाँ पर हुई है? चंडीगढ़ में। वायुमंडल में जलवाष्प की मात्रा का माप क्या कहलाता है? आर्द्रता। धान का प्रसिद्ध रोग खैरा रोग किस कारण से होता है? जस्ता की कमी के कारण से होता है। टिक्का रोग किस फसल से संबंधित है? तो फ्रेंड जो टिक्का रोग है ना, ये संबंधित है मूंगफली से, ठीक है, मूंगफली की फसल में होता है। कल की क्लास में जो क्वेश्चन आपसे पूछे गए थे उनके आंसर देख लेते हैं। मध्य प्रदेश ने बेंगलोर में रणजी ट्रॉफी 2021-22 के फाइनल में 41 बार की चैंपियन मुंबई की टीम को 6 विकेट से हराकर पहली बार यह खिताब जीत लिया है। अंतर्राष्ट्रीय टेनिस हॉल ऑफ फेम और अंतर्राष्ट्रीय टेनिस संघ ने गोल्डन अचीवमेंट पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया है विजय अमृतराज को। भारत के कौन से राज्य में उर्दू को प्रथम राजभाषा का दर्जा दिया गया है? तो फ्रेंड्स याद रखेंगे जम्मू कश्मीर में। भारत का सबसे बड़ा उच्च न्यायालय इनमें से कौन सा है? इलाहाबाद उच्च न्यायालय। अब आप लोगों के लिए कुछ क्वेश्चन हैं जिनके आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। फर्स्ट क्वेश्चन है, किस देश के राष्ट्रपति ने बंदूक हिंसा को लेकर कानून बनाने के लिए द्विदलीय सुरक्षित समुदाय विधेयक पर हस्ताक्षर किए हैं? नेक्स्ट क्वेश्चन है, एकीकृत ड्रोन निर्माता और भारत स्थित drone as a service Garud aerospace किस देश में अपना पहला एयरोस्पेस प्लांट स्थापित करेगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्वतंत्रता मेरा जन्म सिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह कथन किसका है?
नेक्स्ट एंड लास्ट क्वेश्चन है, मुझ पर किया गया लाठी का एक एक प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के कफन में कील बनकर रहेगा, यह कथन किसका है, यह या ये किसने कहा था? तो फ्रेंड्स इन सब के आंसर आप सभी को देने हैं कमेंट्स बॉक्स में। आज की क्लास आप लोगों को कैसी लगी कमेंट्स बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और साथ ही क्लास को लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।